Hello friends, welcome to my channel Visa Guide. Visa Guide देखने वाले आपसी फ्रेंड्स का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, अभी जो मेरे पास अपडेट है वो यूरोप से है और बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, जिसको ज़रूर देखना चाहिए आपको, शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो देखना चाहिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट मैं आपको देना चाहता हूँ। अगर आपका ही प्लान है यूके जाने का, अगर आपका ही प्लान है साउथ अमेरिका जाने का, या फिर किसी ऐसी कंट्री में आपका जाने का प्लान है जो जिसके लिए आपको यूरोप से आपको ट्रांजिट लेना पड़ेगा, तो इस वीडियो को आपको शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखना चाहिए। तो मैं जो अपडेट दूंगा वो अपडेट ये है कि अगर आपका प्लान है साउथ अमेरिका में किसी कंट्री में विज़िट करने का, अगर आप साउथ अमेरिका में मैक्सिको या फिर आप बेलीज़ या आप गायना या फिर किसी और कंट्री में जाना चाहते हैं और आप या त्रिना टबैगो सूरीनाम, तो किसी और कंट्री में जाना चाहते हैं और आपका ट्रांजिट जो है वो आपका यूरोपियन यूनियन की जो कंट्री है वहाँ से अगर आपका ट्रांजिट है तो आपको दिक्कत हो जाएगा, क्योंकि क्योंकि अभी जो रिसेंटली जो अपडेट ये है कि यूरोपियन यूनियन ने जो गैर यूरोपियन यूनियन के नागरिक हैं, जो इंडिया से हैं, पाकिस्तान से हैं, बांग्लादेश, नेपाल से हैं, अगर वो किसी Third Country में ट्रैवल करते हैं, मान लीजिए आपके पास यूके का वैलिड वीज़ा है और आप कोई ऐसी फ़्लाइट लेते हो, आप केएलएम लेते हो या फिर आप Air France लेते हो और उससे आप जा रहे हो, यूरोपियन यूनियन की फ़्लाइट है उससे आप जा रहे हो यूके, तो आपको फ़्लाइट पर चढ़ने नहीं देंगे और आपको बोर्डिंग पास नहीं लेंगे, बोर्डिंग पास आपको नहीं मिलेगा। तो आपको दिल्ली एयरपोर्ट पे या फिर आपको मुंबई एयरपोर्ट पे या फिर आपको नेपाल में जो एयरपोर्ट हैं, अगर आपने यूरोपियन यूनियन की फ़्लाइट लिया है तो उसमें आपको दिक्कत हो जाएगा, आपको बोर्डिंग नहीं देंगे, वो आपसे ट्रांजिट वीज़ा की रिक्वायरमेंट मांगेंगे, आपसे ट्रांजिट वीज़ा मांगेंगे। तो अगर आपके पास यूरोप का ट्रांजिट ट्रांजिट वीज़ा नहीं है या आपके पास यूरोप का वैलिड वीज़ा नहीं है तो आपको Third Country में जाने में दिक्कत हो जाएगा, आपको फ़्लाइट पर चढ़ने नहीं देंगे। तो जब भी आप टिकट बुक करिए तो इस चीज़ को आप देख लीजिए, क्योंकि क्योंकि कुछ टाइम पहले, अभी कोविड से पहले क्या था कि फ्रांस जो था वो ट्रांजिट फ्री था, आप Air France से आप ट्रैवल कर सकते थे, आप फ्रांस में आप बिना बिना ट्रांजिट के आप जा सकते थे। तो फ्रांस और नीदरलैंड जो था वो ट्रांजिट फ्री हमें देता था। तो आपको अगर कहीं साउथ अमेरिका में किसी कंट्री में जाना है या आपको यूके में जाना है तो आप फ्रांस वाया फ्रांस या वाया नीदरलैंड आप जा सकते थे। लेकिन फ्रांस ने ट्रांजिट ट्रांजिट पर रोक लगा दिया। अभी आप फ्रांस जा रहे हो तो आपको ट्रांजिट वीज़ा लेना पड़ेगा फ्रांस का, या आप नीदरलैंड से जा रहे हो तो आपको नीदरलैंड का ट्रांजिट वीज़ा लेना पड़ेगा। तो ट्रांजिट वीज़ा अगर आप यूरोप के किसी भी, यूरोप से आप किसी भी कंट्री में जा रहे हो तो आपको ट्रांजिट वीज़ा लेना पड़ेगा। कहने का मतलब यह है कि अगर आप इंडिया से यूके जा रहे हो या इंडिया से आप साउथ अमेरिका में किसी कंट्री में आप जा रहे हो और आपने जो फ़्लाइट का सिलेक्शन किया हो, फ़्लाइट जो है आपका यूरोपियन यूनियन की किसी कंट्री की फ़्लाइट है, Air France है या फिर Klm airlines है या फिर कोई ऐसा एयरलाइंस है जो यूरोपियन यूनियन का एयरलाइंस है, तो आपको बोर्डिंग में दिक्कत होगा, आपको ट्रांजिट, आपसे वो ट्रांजिट वीज़ा मांगेंगे तो ही आप फ़्लाइट पे बैठ सकेंगे, वरना आप नहीं बैठ सकेंगे। तो अगर आपका ट्रांजिट वीज़ा है तो ही आप तो ही आप यूके जा सकते हैं और वाया यूरोप होके, या आप साउथ अमेरिका जाने की सोच रहे हैं तो आप जा सकते हैं अगर आपके पास वैलिड वीज़ा है तो। तो अगर आपके पास वैलिड वीज़ा नहीं है तो आपको दिक्कत हो जाएगी एयरपोर्ट पे। तो इस चीज़ को आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा। अगर आपके पास यूके का वीज़ा है, किसी Third Country में आप जा रहे हैं, मैक्सिको या ब्राज़ील में आप जा रहे हैं, तो फिर भी अगर आपके पास यूरोपियन यूनियन का ट्रांजिट वीज़ा नहीं है तो आपको दिक्कत हो जाएगा। तो इसके लिए सबसे बेहतर विकल्प क्या है, मैंने आपको अपडेट दिया था, मैं आपको विकल्प भी बताता हूँ। सबसे अच्छा विकल्प ये है आपके लिए कि आप गल्फ़ कंट्री यूज कर सकते हैं। आप गल्फ़ कंट्री से डायरेक्ट जा सकते हैं। मान लीजिए आप यूके जा रहे हैं तो आप इंडिया से आप दुबई, आप दुबई का वीज़ा आप ले लीजिए और इंडिया से आप दुबई, और दुबई जो कि दुबई का वीज़ा आपको आसानी के साथ में आपको ट्रांजिट वीज़ा मिल भी जाएगा। तो आप, आप ये सिलेक्शन कर सकते हैं, इंडिया से दुबई चले जाइए और दुबई से, दुबई से आप चले जाइए यूके, या फिर आपको साउथ अमेरिका में किसी कंट्री में जाना है तो आप वहाँ जा सकते हैं। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा आपके लिए गल्फ़। तो आप दुबई से, कतर से आप को एक सस्ता टिकट भी मिल जाएगा और आपको कतर से और आपको यूएई से आपको डायरेक्टली आपको फ़्लाइट भी मिल जाएगा यूके के लिए, और साउथ अमेरिका भी आप जा सकते हैं, साउथ अमेरिका कंट्री में भी आप घूम सकते हैं। तो आप इस रूट को सिलेक्ट कर सकते हैं। बाकी आप टर्की से जा सकते हैं, या फिर आप चाहो तो आप अफ्रीका में किसी कंट्री से आप सिलेक्शन कर सकते हो। अफ्रीका में आप कीनिया जा सकते हो, कीनिया से आपको डायरेक्ट फ़्लाइट यूके के लिए मिल जाएगा। आप इथोपिया जा सकते हो, इथोपिया से आपको डायरेक्ट फ़्लाइट मिल जाएगा यूके के लिए, और आपको और साउथ अमेरिका के लिए भी आपको फ़्लाइट मिल जाएगा इथोपिया से। तो इस चीज़ को आप ध्यान दे सकते हैं। और अगर आप चाहो तो इंडिया से भी डायरेक्ट फ़्लाइट आपको मिल सकता है यूके के लिए, तो उसको आपको सर्च करना पड़ेगा गूगल पे। और सबसे ख़ास बात यह है कि आप चाहो तो आप गल्फ़ कंट्री से आप जा सकते हो यूके, ये आपके लिए सही रहेगा। तो अगर आप यूरोपियन यूनियन की किसी फ़्लाइट से आप जा रहे हो और आपके पास ट्रांजिट वीज़ा नहीं है तो आपको एयरपोर्ट पर दिक्कत आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी लेटेस्ट अपडेट के साथ में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, धन्यवाद, थैंक यू सो मच.